हें गाइस इस मुखेश कभी कभी हम लोग अपने डिड़े लाइप में इस तरीके के सनेसिच को बोलते हैं जहां पर हम लोग कहते हैं Will you help me get it? या Will you help me to get it? तो भी लगा सकते हैं? या without to के भी राइट कर सकते हैं Will you help me get rid of this? या get rid of this problem? Will you help me solve this question? विल यू हेल्प मी लुकिट फो तो इस तरह के सड़ेस को हम लोग किस तरह के सेंस में बोलते हैं लिए टेल यू जब हम लोग हिंदी में इस तरह के सड़ेस बोलते हैं करेंगे क्या आप मेरी मदद करेंगे जब सामने वाले से पूछते हैं या किसी थर्ड परसन से पूछे में other words को वर्व का first form को आप two के साथ भी राइट कर सकते हैं without two के भी राइट कर सकते हैं natural sound लाउने के लिए two को आप avoid भी कर सकते हैं well I am लोग लेते हैं कुछ examples और इसको और भी अच्छे से समझते हैं तो आज का पहला example है क्या आप मुझे यह समझने में मदद करेंगे या इसे समझने में क्या आप मेरी मदद करेंगे इस sentence के लिए वो लेंगे will you help me get this will you help me to understand this या will you help me to get this या सिर्फ बिना two का भी राइट कर सकते हैं next sentence क्या आप मुझे इस समस्या से छुटकारा दिलाएंगे इस sentence के लिए वो लेंगे will you help me get rid of this problem will you help me get rid of this problem या to get rid of this problem next sentence क्या आप मुझे यह सवाल बनाने में मदद करेंगे इस sentence के लिए वो लेंगे will you help me solve this question next sentence क्या आप मुझे यह ढूंडने में मदद करेंगे क्या आप मुझे इसे ढूंडने में मदद करेंगे या सहता करेंगे इस sentence के लिए वो लेंगे will you help me look it for will you help me look it for या फाइंड भी कर सकते हैं सर्च फो भी कर सकते हैं hey guys इसी जुड़े मैप को एक सणेज जातांस को ट्रांसर किजे राट किजे comment box में if you make any mistake then I'll correct it how did you find my video if you really like this video please like comment and subscribe and don't forget to press the bell icon and don't forget to share this video thanks for watching video friends